Cheese Ticky Hi, welcome to Sanjeev Kapoor Khazana, मैं हूँ Aisha और आज हम बनाने वाले हैं Cheese Tickies और इसके लिए हमें चाहिए 3-4 medium size उबले और छीले हुए आलू आधा कप grated cheese आधा कप cube किया हुआ पनीर 2 बड़े चमच कटा हुआ हरा धनिया 2 बड़े चमच मैदा 2 बड़े चमच कॉन फ्लार 1 बड़ा चमच अध्रक लसोन का पेस्ट 1 चोटा चमच रैचिली फ्लेक्स 1-2 कटे हुए हरी मिर्च तेल शैलो फ्राइं के लिए और नमक स्वाद अनुसार सबसे पहले एक बड़े पोल में हम आलू को मैश कर लेंगे इसके अदर हम डालेंगे ग्रेट चीज और कटा हुआ पनीर इन सब को भी अच्छी तरह से मैश कर लें अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च चिली फ्लेक्स धन्या नमक मैदा और अध्रक लसुन का पेस्ट इन सब को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि एक अच्छा सा सौफ डू बन जाए ये डू अब तयार हो गया है इसके एक छोटा सा पोर्शन लीजिए और एक अच्छा सा टिकी का शेप बनाईए और इससे हम अब कॉन फ्लार से कोट करेंगे एक्स्ट्रा जो कॉन फ्लार है उससे हम अच्छी तरह से डस्ट कर लेंगे और ये टिकी तयार है इसी तरह बाखी के टिकी बनाएए तवा अब गरम हो गया है इसमें हम डालेंगे तेल ताकि हम टिकी को शैलो फ्राइ कर सके तेल अब गरम हो गया है इसमें हम डालेंगे टिकी और ये टिकी को हम दोनों तरफ से सुनेरे होने तक फ्राइ करेंगे टिकी अब दोनों तरफ से तयार है इसे हम एब्जॉर्बन पेपर पे निकालेंगे गर्मा गरम चीज टिकी तयार है इसे आप छोले या केचॉप के साथ सर्फ करें